Hello and welcome, मैं हूं हरजोत कौर और हमारे इस हेल्थ अवेयरनेस प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। बात करेंगे उन कपल्स की जो अपनी ज़िंदगी में संतान सुख चाहते हैं, लेकिन किसी न किसी वजह से उनकी ज़िंदगी में वो अपने संतान की सुख प्राप्ति नहीं कर पा रहे। तो किस तरह से मेडिकल साइंस उनकी मदद कर सकती है, उसी पर हम आज बातचीत करेंगे। और हम बहुत ज़्यादा खुशी महसूस कर रहे हैं कि हमारे साथ वो डॉक्टर मौजूद हैं जिनको तकरीबन 30 साल का तजुर्बा है। हम बोलेंगे कि उनके ज़रिए कई कपल्स जो है अपनी ज़िंदगी में अपने संतान की खुशी हासिल कर चुके हैं। और अगर मैं उनकी बात करूं तो हमारे साथ हैं the touch clinic के डायरेक्टर Dr. Preeti Jindal जी। और सबसे पहले उनसे मुलाकात करवाने से पहले मैं बताना चाहूँगी उनके बारे में कि ये सीनियर कंसल्टेंट है, gynaecologist, more than thirty years practice इन्होंने की है, trained from PGI and London. और आप सोच सकते हैं कि इंटरनेशनल लेवल पर अगर इन्होंने ट्रेनिंग ली है तो इनके द्वारा जिन्होंने भी अपना ट्रीटमेंट करवाया है तो कितनी जल्दी उन्होंने अपनी इस प्रॉब्लम को दूर करके अपनी ज़िंदगी में अपनी संतान की प्राप्ति की होगी। साथ ही साथ doctor Preeti Jindal president of Mohali gynae society के हैं और साथ ही जो बार बार कई मिसकैरेजेस की जिनको प्रॉब्लम रहती है उनके लिए भी एक स्पेशलिस्ट डॉक्टर हैं। कई ऐसे केसेस में इन्होंने बहुत अच्छे इलाज किए हैं और कई ऐसे केसेस में जो कपल्स हैं अपने संतान की प्राप्ति कर चुके हैं। और बहुत ही अच्छी बात जो कि एडवांस ivf में first time cosmetic gynaecology introduce करवाई हमारे इस रीजन में, साथ ही साथ first time in North India advance therapy in IVF PGS इन्होंने इंट्रोड्यूस करवाई। इन सब बात पर हम ज़रूर चर्चा करेंगे और उनसे पूछेंगे कि ivf में और क्या-क्या एडवांस टेक्नोलॉजी आ चुकी हैं जिसका फ़ायदा उठा सकते हैं वो कपल्स जो अपनी ज़िंदगी में अपनी संतान की प्राप्ति करवाना चाहते हैं। सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस प्रोग्राम में।
नमस्ते एंड uh, सभी दर्शकों को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्कार।
जी बिल्कुल। नॉर्मली हम बात करते हैं कई तरह के ट्रीटमेंट ivf के लिए, ivf भी जो है, लेकिन ivf के आगे अगर बात करें तो किस तरह की एडवांस टेक्नोलॉजी आ गई है जिसके बारे में ज़्यादातर लोगों को अभी भी नहीं पता?
हरजोत, आजकल uh, लोग बहुत अवेयर हैं, वो बहुत टीवी देखते हैं, गूगल पढ़ते पे काफ़ी रहते हैं, तो उन सबको काफ़ी बेसिक नॉलेज चीज़ों की तो आइडिया है।
जी।
जैसे कि जिनके प्रेगनेंसी होने में मुश्किल होती है उन कपल्स को ये पता है कि there is something called IVF।
जी। जी।
उसमें भी ivf में भी बहुत तरह की चीज़ें होती हैं जो लोगों को आइडिया नहीं है।
हम्म।
अब ivf की एडवांस फॉर्म्स होती हैं इक्सी, इम्सी, पीजीएस, एरा।
हम्म। हम्म। जी।
तो ये अभी बिल्कुल लोगों को आइडिया नहीं है। जो कपल्स मेरे पास आते हैं उनको तो ये भी नहीं पता होता है कि किस फॉर्म का ivf उनका किया गया है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो आज हम बेटर होगा कि हम एक एक चीज़ पे डिस्कस करें जिससे लोगों को आइडिया हो कि वो क्या कराने जा रहे हैं।
जी बिल्कुल, जैसे कि आपने अभी बताया कि इक्सी, इम्सी और भी कई टर्म्स की आपने बात की। नॉर्मली भी यही देखा जाता है कि जो कपल्स अपने ट्रीटमेंट के लिए आगे बढ़ते हैं तो ivf तो कॉमन हो गया, लेकिन इसमें अगर हमने इक्सी की बात की, ये पता होता है कि हम इक्सी करवा रहे हैं, लेकिन डिटेल में पता होना भी बहुत ज़रूरी है सबको कि आखिर इक्सी वर्ड है तो इसके पीछे क्या डिटेल है, किस तरह का ये ट्रीटमेंट है।
इक्सी जो है इसमें क्या किया जाता है कि जैसे हम सब टीवीज़ में देखते हैं या पिक्चर्स में देखते हैं कि एक एग लिया जाता है और जो बेस्ट स्पर्म होता है उसको लिया जाता है और एग के अंदर वो इम्प्लांट कर दिया जाता है।
हम्म। जी।
जो बिल्कुल प्लेन ivf होता है उसमें क्या करते हैं, एक डिश में जो एग निकाले महिला के वो उसमें रखे जाते हैं और उन्हीं के अंदर स्पर्म्स डाल देते हैं और फिर जो अच्छे स्पर्म्स हैं वो अपने आप उनको एम्ब्रियो बना देते हैं।
हम्म, हम्म। जी।
अब पर इसका ये होता सस्ता है पर इसका फेलियर रेट बहुत है, क्योंकि वो स्पर्म अगर उस एग के अंदर नहीं जा पाया या एग की लाइनिंग बहुत मोटी है और उसको नहीं वो पेनिट्रेट कर पाया तो पूरा प्रोसेस फेल हो जाएगा।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
इसलिए ज़्यादातर अच्छे सेंटर्स अब प्लेन ivf नहीं करते हैं, वो इक्सी करते हैं।
जी।
इक्सी में स्पर्म जो है उसको 400 टाइम्स मैग्नीफाई किया जाता है और जो बेस्ट स्पर्म है उसको पिक करके एक अच्छा अंडा आइडेंटिफाई करके उसके अंदर इम्प्लांट कर देते हैं, तो उससे एम्ब्रियो बनने के चांसेस बढ़ जाते हैं।
जी।
दूसरा, जब एक अच्छा स्पर्म लिया जाता है तो एबनॉर्मल फेल फर्टिलाइजेशन होने के चांसेस कम हो जाते हैं।
जी।
तो इस प्रोसेस को इक्सी बोलते हैं।
हम्म।
As compare to IVF ICSI थोड़ा सा महंगा होता है क्योंकि इसके लिए स्पेशलाइज्ड इक्विपमेंट की ज़रूरत पड़ती है, ट्रेनिंग की ज़रूरत पड़ती है, एक ऐसे एम्ब्रियोलॉजिस्ट की ज़रूरत पड़ती है कि जो इक्सी मशीन पे काम कर पाए।
जी।
पर जितने भी अच्छे सेंटर्स हैं वो सब आजकल इक्सी करते हैं।
हम्म।
इक्सी के इंडिकेशन और भी बहुत सारी हैं, जहाँ पे मेल स्पर्म फैक्टर्स में प्रॉब्लम है वहाँ पे भी इक्सी ही ऑप्ट करना चाहिए, प्लेन ivf नहीं ऑप्ट करना चाहिए, क्योंकि अगर स्पर्म एबनॉर्मल है या स्पर्म की काउंट कम है तो उनको 400 टाइम्स मैग्नीफाई करके देखा जा सकता है कि कौन सा स्पर्म बेस्ट है और जो भी बेस्ट स्पर्म है उसको पिक किया जा सकता है।
हम्म।
दूसरा, इक्सी का एक और फ़ायदा होता है कि जब आप बेस्ट स्पर्म लेके बेस्ट एग के अंदर इंस्टॉल कर रहे होते हो तो नंबर ऑफ फर्टिलाइज्ड एम्ब्रियो बनने के चांसेस ज़्यादा होते हैं।
जी।
तो उसका कहाँ पर इफ़ेक्ट आता है कि अगर जब एक लेडी है उसके अंदर तो एक टाइम पर एक या दो एम्ब्रियो ही ट्रांसफ़र किए जाएंगे, तो जो रिमेनिंग एम्ब्रियोज़ हैं उनको उस लेडी के लिए फ्रीज़ किए जा सकते हैं, क्योंकि ivf का भी सक्सेस रेट 100% नहीं है।
जी, जी। जी।
तो जब उनको हम फ्रीज़ कर लेते हैं तो अगर सपोज़ पहली बार में वो सक्सेसफुल नहीं है तो वो फ्रोज़न एम्ब्रियो ही काम आ जाते हैं।
जी।
तो उससे एक तो इमोशनल, मेंटल और सबसे बड़ी बात फाइनेंशियल ट्रॉमा बहुत कम होता है, क्योंकि बहुत कम रेट पे फ्रोज़न एम्ब्रियो ट्रांसफ़र हो जाते हैं।
बिल्कुल।
तो ये सारे इक्सी के फ़ायदे होते हैं।
जी बिल्कुल, जैसे कि आपने पहले बात की कि इक्सी थोड़ा महंगा ट्रीटमेंट हो जाता है, तो नॉर्मली आपके पास जितने पेशेंट आते हैं मैं उनकी एक मतलब विचारधारा जानना चाहूँगी कि नॉर्मली क्या रेट को अहमियत देते हैं या फिर उनको लगता है कि जो सही ट्रीटमेंट है वही फॉलो करना चाहिए?
दोनों ही बातें हैं हरजोत, क्योंकि जब एक कपल आता है उसकी बहुत इच्छा होती है कि एक अच्छा बेबी उनके पास आए, पर एट द सेम टाइम क्योंकि ये सारे एडवांस ट्रीटमेंट्स हैं, इन सब में कॉस्ट फैक्टर बहुत मायने करती है।
बिल्कुल।
हर एक हर एक इंसान के लिए ज़रूरी नहीं कि वो उस हद तक खर्च कर पाए।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
तो ivf और इक्सी में बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं होता, ज़्यादातर सिर्फ बीस तीस हज़ार रुपये का ही फ़र्क आता है। और पर प्रॉब्लम ये है कि इक्सी की फैसिलिटीज़ हर जगह नहीं होती, जो अच्छे सेंटर्स होते हैं उन्हीं में इक्सी की फैसिलिटीज़ होती है।
जी। जी। जी।
तो जो कपल्स हैं उनको पता होना चाहिए कि उनको क्या चाहिए।
हम्म, हम्म, हम्म।
जब वो किसी सेंटर पे जाते हैं उन्होंने पूछना चाहिए कि भाई आप हमारा ivf कौन सी टेक्निक से कर रहे हो, आप प्लेन ivf कर रहे हो कि आप इक्सी कर रहे हो या उससे भी एडवांस टेक्निक कर रहे हो।
बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म।
तो जितना भी एडवांसमेंट यूज़ करेंगे तो उससे डेफिनेटली सक्सेस रेट इम्प्रूव होते हैं।
जी, जी, जी। जी बिल्कुल, जैसे कि कहा कि उससे भी एडवांस, तो इक्सी एक अपने आप में एडवांस टेक्निक है, तो उससे भी ज़्यादा एडवांस हम किसे मानेंगे?
अब एडवांसमेंट में दो तरह की चीज़ें हैं। एक है कि अगर स्पर्म काउंट बिल्कुल नॉर्मल है तो क्या एडवांसमेंट है, और दूसरा है कि हमें ivf का ही एडवांसमेंट और क्या है।
जी। हम्म। जी।
अगर स्पर्म काउंट एबनॉर्मल है, कई कई लोग होते हैं जिनकी स्पर्म काउंट्स बहुत कम होती हैं या जिनके एबनॉर्मल स्पर्म्स बहुत ज़्यादा होते हैं, तो उसमें हम एक और बहुत एडवांस टेक्निक यूज़ करते हैं जिसमें स्पर्म सिक्स थाउजेंड टाइम्स मैग्नीफाई होता है, जिस जिस प्रोसेस को हम बोलते हैं इमसी।
हम्म।
अब एक दूसरी चीज़ है कि भाई अगर ivf अच्छे से हुआ है, इक्सी आपका अच्छे से हुआ है, आपका एग भी ठीक था, आपका स्पर्म भी ठीक था, एम्ब्रियो भी अच्छा बना, तो भी सक्सेस रेट thirty to thirty five percent क्यों है और यंग लोगों में ज़्यादा से ज़्यादा फोर्टी परसेंट क्यों है?
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
उसके दो कारण होते हैं कि या तो जो एम्ब्रियो ट्रांसफ़र किया गया वो जेनेटिकली एबनॉर्मल है, मतलब कि वो देखने में तो सुंदर है पर उसका जो जेनेटिक मेकअप है वो एबनॉर्मल है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसको डिटेक्ट करने के लिए एक टेक्निक होती है PGS, pre implantation genetic screening, जो हमने टच क्लिनिक ने पहली बार नॉर्थ ऑफ दिल्ली इस रीजन में इंट्रोड्यूस की थी।
okay. हम्म, हम्म, हम्म।
दूसरा कारण होता है कि जब वो एम्ब्रियो ट्रांसफ़र किया गया तो जो लाइनिंग है, जो प्रेगनेंसी बेड है, वो उस समय तैयार नहीं था, तो उसको डिटेक्ट करने के लिए एक टेक्निक होती है एरा, एंडोमेट्रियल रिसेप्टिविटी एरे।
हम्म। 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 हम्म।
तो उससे हमें ये पता चल जाता है कि किस टाइम पर हमें वो एम्ब्रियो इम्प्लांट करना है जिससे कि प्रेगनेंसी के चांसेस बढ़ें।
जी।
सो ये भी सारी नई टेक्निक्स हैं जिनको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे।
जी बिल्कुल, अगर आप पीजीएस की बात कर ही रहे हैं तो हम ज़रूर चाहेंगे कि इसको हम और डिटेल में जानें, चाहे ताकि जो हमारे दर्शक ये प्रोग्राम देख रहे हैं, क्योंकि ज़्यादातर आजकल देखा जा रहा है कि लोगों में भी अवेयरनेस आ रही है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा जानें, कोई भी ट्रीटमेंट करवा रहे हैं तो उसके बारे में हमें सब कुछ मालूम हो। तो इस प्रोग्राम में हम ये सारी जानकारी इसीलिए लेकर आ रहे हैं ताकि हर घर में जहाँ भी ये प्रोग्राम देखा जाए तो इस रिलेटेड हर इंफॉर्मेशन हर घर में पहुँचाई जा सके। तो पीजीएस के बारे में और डिटेल में जानना चाहूँगी कि कितना सक्सेस रेट पीजीएस का हम अब तक इंडिया में देख चुके हैं।
पहले तो हमें ये समझना ज़रूरी है कि पीजीएस क्या होता है।
जी जी।
PGS is pre implantation genetic screening.
जी।
इसका कहाँ पे रोल है? इसका रोल यहाँ पर है कि एक तो ये success rate of IVF improve करता है।
हम्म।
क्यों करता है? क्योंकि जैसे मैंने पहले भी बताया है कई बार कि कई बार एम्ब्रियो बड़ा अच्छा बना होता है, पर जब वो ट्रांसफ़र करते हैं प्रेगनेंसी नहीं होती।
हम्म। जी।
उसका एक मेन कारण होता है कि जो एम्ब्रियो ट्रांसफ़र किया गया वो जेनेटिकली एबनॉर्मल होता है।
हम्म हम्म।
या कई बार ऐसा होता है कि एम्ब्रियो बना, उसको ट्रांसफ़र किया, प्रेगनेंसी हुई पर अबॉर्शन हो गया, पहले दस हफ्ते के अंदर ही मिसकैरेज हो गया।
हाँ। हम्म हम्म।
तो ये यूजुअली इनमें जो एम्ब्रियो ट्रांसफ़र किए जाते हैं वो जेनेटिकली एबनॉर्मल होते हैं।
हम्म।
अब नॉर्मल माइक्रोस्कोप से देख के हम कभी नहीं बता पाते कि भाई वो जेनेटिकली नॉर्मल है कि नहीं है।
जी जी।
तो उसको डिटेक्ट करने के लिए ये एडवांस टेक्निक है, that is called PGS.
हम्म।
इसमें क्या किया जाता है, जब एम्ब्रियो बन जाता है तो लेज़र से उसमें एक होल किया जाता है और उसके अंदर से एक सेल निकाला जाता है और उसको जांच के लिए भेज दिया जाता है कि वो उसके क्रोमोसोमल मेकअप क्या है।
जी। हम्म। हम्म।
तो जो जेनेटिकली नॉर्मल एम्ब्रियोज होते हैं वही फिर आगे ट्रांसफ़र किए जाते हैं।
जी।
तो जब हम पीजीएस को यूज़ करते हैं तो success rate definitely 15 to 20 percent normal से बढ़ जाता है।
हम्म हम्म।
अब ये दिमाग में आता है कि पीजीएस क्या हर एक को कराना चाहिए?
जी जी।
आइडियली तो अगर फाइनेंशियल इश्यूज़ नहीं है तो फिर पीजीएस सबको कराना चाहिए, पर क्योंकि पीजीएस एक बहुत एडवांस टेक्निक है जिसके लिए आपको बहुत आधुनिक उपकरणों की ज़रूरत है, एक ट्रेंड बंदे की ज़रूरत होती है, एक ट्रेंड एम्ब्रियोलॉजिस्ट की ज़रूरत होती है, लेज़र की ज़रूरत होती है, तो इसमें एक्सपेंसेस जो ivf या इक्सी नॉर्मल है उनसे ज़्यादा आता है।
हम्म। जी जी। ज़्यादा हो जाए जी।
सो ऑलमोस्ट इसका जो चार्जेस हैं वो डबल के करीब पड़ जाते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
सो, इसका इंडिकेशन एक्चुअली वहाँ पर है जहाँ पे बार बार ivf फेलियर्स हो रहे हैं या जिनके घर में कोई जेनेटिकली एबनॉर्मल बेबी है, तो उस पर्टिकुलर जीन के लिए देखा जा सकता है और ये कोशिश की जा सकती है कि नेक्स्ट बेबी में ये प्रॉब्लम ना हो।
हम्म। हम्म। जी।
तीसरा थैलेसीमिया है, ये एक ब्लड डिसऑर्डर है, या ऐसे बहुत सारे ब्लड डिसऑर्डर्स होते हैं जैसे हीमोफीलिया है, उनके लिए पर्टिकुलरली देखा जा सकता है कि वो चीज़ उस एम्ब्रियो के अंदर ना हो और जब वो महिला के अंदर ट्रांसफ़र की जाए तो वही एम्ब्रियो ट्रांसफ़र किया जाए जिसके अंदर ये एबनॉर्मल बीमारियों की जीन्स ना हो।
जी। हम्म हम्म हम्म।
वहाँ पर पीजीएस का बहुत अच्छा रोल है।
एक और चीज़ इंपॉर्टेंट पीजीएस में जानना ज़रूरी है कि जब पीजीएस किया जाता है तो वो तुरंत एम्ब्रियो ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता, क्योंकि उस एम्ब्रियो की बायोप्सी होगी तो उसको बायोप्सी की रिपोर्ट आने में दो हफ्ते लग जाते हैं।
हम्म।
तो इस बीच में एम्ब्रियोज़ को फ्रीज़ कर लिया जाता है एक स्पेशल टेक्निक से, और फिर जब रिपोर्ट आती है तो नेक्स्ट मंथ या उसके नेक्स्ट मंथ वो एम्ब्रियो उनके अंदर ट्रांसफ़र किया जाता है।
हम्म हम्म। हम्म। जी बिल्कुल, जैसे कि आप तीस सालों से लगातार प्रैक्टिस कर रही हैं, कई पेशेंट्स का आप इलाज कर चुके हैं, तो एडवांस थेरेपी से इनसे कितना ज़्यादा आपको लग रहा है कि वाकई बहुत ज़्यादा अवेयरनेस तो आई ही है, साथ साथ जो इलाज में भी तेज़ी आई है?
देखो, टेक्नोलॉजी ऑलवेज हेल्प्स।
हम्म हम्म।
जब हम नॉर्मल ivf की बात करते हैं, बिल्कुल नॉर्मल ivf तो सक्सेस रेट जो मैंने आपको बिल्कुल पहला वाला बेसिक ivf बताया कि एक डिश के अंदर आप एम्ब्रियो, आप एग और स्पर्म रख दो, उसका सक्सेस रेट 20 टू 25 परसेंट से ज़्यादा नहीं है।
हम्म। जी। हम्म।
फिर जब हम इक्सी पर जाते हैं तो that improves by 10 percent.
हाँ।
फिर जिनकी स्पर्म एबनॉर्मेलिटीज़ बहुत ज़्यादा हो जाती हैं तो फिर हम इम्सी करते हैं। We were first to introduce IMSI in पूरे रीजन में।
हम्म।
तो जिनकी स्पर्म काउंट्स बहुत एबनॉर्मल हैं तो उनमें हम इम्सी करते हैं, तो that further increases success rate by ten percent.
जी। हम्म।
वैसे ही पीजीएस और एरा है, जब आप पीजीएस और एरा करते हो तो आपका सक्सेस रेट डेफिनेटली 15 से 20 परसेंट बढ़ जाता है।
जी।
और जब हम ivf जैसी चीज़ की बात करते हैं तो कोई भी टेक्नोलॉजी जो success rate even by five percent भी बढ़ा रही है, मुझे लगता है it is worth it.
हम्म। जी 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 बिल्कुल, जैसे कि अभी आपने इम्सी का भी नाम लिया, हालांकि हम कई बार इन सब चीज़ों के बारे सुनते हैं लेकिन डिटेल में शायद हम नहीं जान पाते। अब तक हमने इक्सी के बारे में बात कर ली, पीजीएस के बारे में भी बात की, तो इम्सी के बारे में भी जानना बहुत ज़रूरी है डिटेल में कि आखिर इक्सी में और इम्सी में, क्योंकि दोनों आपस में सुनने में बहुत एक जैसे लग रहे हैं, तो क्या फ़र्क है और क्या डिटेल में ये ट्रीटमेंट है?
इक्सी में क्या होता है, जो स्पर्म है वो 400 टाइम्स मैग्नीफाई हो जाता है, जो इम्सी है उसमें वही स्पर्म जो है 6000 टाइम्स मैग्नीफाई हो जाता है।
ओके। हम्म।
तो आजकल हम जैसे देख रहे हैं पंजाब में because of many reasons, specially pollution है, ड्रग्स है, नशे की आदतें हैं, इस वजह से स्पर्म काउंट्स लोगों की बहुत कम होती जा रही हैं और एबनॉर्मल स्पर्म्स की मात्रा बढ़ती जा रही है।
जी। हम्म। जी।
तो वहाँ पे इम्सी बहुत हेल्प करता है, क्योंकि कई बार हमें आ, कोई भी अच्छा स्पर्म दिख नहीं रहा होता है नॉर्मल माइक्रोस्कोप पे, तो वहाँ पे जब हम उन्हें सिक्स थाउजेंड टाइम्स मैग्नीफाई करते हैं तो हम एक अच्छा स्पर्म पिक कर सकते हैं और एग को फर्टिलाइज़ कर सकते हैं।
हम्म। हम्म हम्म। जी।
सो, उस उस तरीके से इम्सी बहुत हेल्पफुल है और इम्सी की कॉस्टिंग में बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है।
जी।
पर प्रॉब्लम ये है कि इम्सी टेक्नोलॉजी अवेलेबल ही बहुत कम जगहों पर है।
ओके।
जैसे मैंने आपको पहले बताया कि वी वर हम द फर्स्ट वन इस पूरे एरिया में नॉर्थ ऑफ दिल्ली इस चीज़ को इंट्रोड्यूस करने में।
हम्म। हम्म।
अभी कुछ जगहों पर है पर स्टिल इतने ईजिली अवेलेबल नहीं है क्योंकि ये बहुत महंगी टेक्नोलॉजी है।
जी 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 बिल्कुल। तो यानी इम्सी जैसी टेक्निक्स या पीजीएस जो ये एडवांस टेक्निक्स है, the touch clinic में ये सब फैसिलिटीज़ मौजूद हैं। अगर कोई हमारा ये प्रोग्राम देख रहा है और कई तरह के ivf के ट्रीटमेंट करवा के बार बार फेलियर हो चुका है और बहुत ही निराश हो चुके हैं, तो आपको निराश होने की ज़रूरत नहीं है। The touch clinic में वो सारी सुविधाएँ उपलब्ध हैं ताकि अगर आपकी उम्मीद ख़त्म हो रही है तो यहाँ पर आपकी उम्मीद को फिर से कायम किया जा सकता है और आप अपनी ज़िंदगी में अपनी संतान की प्राप्ति खुशी खुशी कर सकते हैं। आगे बात करेंगे हम, जब पहले पीजीएस की बात करें तो आपने एरा का भी नाम लिया, तो उसके बारे में भी जानना चाहेंगे, क्योंकि नॉर्मली हम जब आ, बात करते हैं ivf की, इक्सी का भी नाम सुनते हैं, इम्सी का भी नाम सुनते हैं, लेकिन पीजीएस का भी कभी नहीं सुना था और एरा के बारे में भी लोगों को ज़्यादा जानकारी नहीं है।
बिल्कुल ठीक कह रहे हो। जैसे मैंने पहले बताया था आपको कि ivf फेलियर के मेनली दो कारण होते हैं। या तो ये सिंपल सी बात है कि या तो जो एम्ब्रियो ट्रांसफ़र किया गया वो एबनॉर्मल है, या जिस समय वो ट्रांसफ़र किया गया तो बच्चेदानी की लाइनिंग ठीक से नहीं बनी है।
हम्म। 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 जी।
तो एबनॉर्मल एम्ब्रियो को डिटेक्ट करने के लिए पीजीएस टेक्निक है। अब लाइनिंग को डिटेक्ट करने के लिए क्या तरीका है?
हम्म हम्म।
एक तो है अल्ट्रासाउंड, जिससे हमें लाइनिंग की थिकनेस पता चलती है, जो सारे लोग करते हैं।
हम्म। जी जी।
पर थिक लाइनिंग का मतलब ये नहीं है कि वो लाइनिंग जो है वो बच्चे को रिसीव करने के लिए रेडी है।
जी जी जी।
साइंस में ये देखा गया है कि सिर्फ 12 घंटे होते हैं कि जिस समय अगर आप एम्ब्रियो ट्रांसफ़र करोगे तो वो एम्ब्रियो बॉडी एक्सेप्ट करेगी और बेबी बनेगा।
हम्म। ओके।
सो, उस 12 घंटे का एक जो सिस्टम है हर एक की बॉडी में अलग होता है, तो उसको डिटेक्ट करने के लिए एक तरीका होता है एरा।
जी।
इसमें क्या किया जाता है कि आपकी सेवनटीन्थ डे पर जिस साइकिल में ivf नहीं कर रहे, दूसरी साइकिल में आपके सेवनटीन डे पर एक बहुत सिंपल टेस्ट होता है एंडोमेट्रियल एस्पिरेशन, मतलब एक बहुत फाइन क्यूरेट, एक फाइन पिपेट या एक स्ट्रॉ जैसी एक फाइन निडल होती है जिससे कि आपकी लाइनिंग का एक सैंपल ले लिया जाता है और उसको हम जांच के लिए भेजते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। जी जी जी। ओके। हम्म।
उसमें अराउंड 280 जीन्स की पहचान की जाती है और एक एग्जैक्ट टाइमिंग कैलकुलेट करके हमें बता दिया जाता है कि आप इस टाइम पे एम्ब्रियो ट्रांसफ़र करो तो प्रेगनेंसी होने के चांसेस बेटर हैं, मतलब कि इम्प्लांटेशन फेलियर नहीं होगा, मतलब कि आपकी बॉडी उसको एक्सेप्ट कर लेगी बेबी को।
हम्म हम्म। हम्म। जी। हम्म हम्म हम्म। जी।
तो इस प्रोसेस को एरा बोलते हैं और ये भी हमने we were one of the first ones in the region to introduce ERA also.
Hmm hmm hmm.
So ERA अब हम बहुत लोगों में करते हैं, इवन हम जिनके पी पीजीएस नहीं भी हैं पर मल्टीपल ivf फेलियर्स हैं उनमें भी एरा करके देखते हैं और उससे बहुत लोगों को सक्सेस मिली है।
ओके।
सो, ये कि बहुत सिंपल टेस्ट है और बहुत एक्सपेंसिव भी नहीं है और जिनके बार बार ivf फेलियर्स हो रहे हैं उन्होंने इस टेस्ट को करवाना चाहिए।
जी जी जी। हम्म हम्म।
It is a good good way forward.
जी जी बिल्कुल। तो मैं the touch clinic के बारे में पढ़ रही थी तो वहाँ पर एक मुझे टर्म ये भी पढ़ने में आई, पीआरपी थेरेपी। सुनने में आ, समझ में नहीं आया, नॉर्मली कई चीज़ें सुन के समझ आ जाती हैं। PRP therapy the touch clinic में अवेलेबल है, इसमें क्या खास चीज़ है?
पीआरपी का फुल फॉर्म होता है प्लेटलेट रिच प्लाज्मा।
हम्म।
मुझे लगता है आजकल ज़्यादातर यंग गर्ल्स ने पीआरपी सुना होगा, ivf के लिए नहीं, उन्होंने सुना होगा फेशियल के लिए।
हम्म। जी, जी।
आजकल पीआरपी फेशियल भी करते हैं।
जी।
सो, हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि पीआरपी होता क्या है।
हम्म, हम्म, हम्म।
ना PRP is platelet rich plasma. इसका मतलब है कि हम आपका ब्लड लेते हैं, बीस सीसी ब्लड, कोई बहुत ज़्यादा नहीं, उसको स्पेशल टेक्निक से प्रोसेस किया जाता है और उसमें एक प्लेटलेट रिच फैक्टर बनाए जाते हैं, प्लेटलेट रिच प्लाज्मा बनाया जाता है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
मतलब आपके ब्लड में ही एक कॉन्सेंट्रेट बनाया जाता है जिसमें सिर्फ प्लेटलेट्स होते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
सो, आप प्लेटलेट्स की संख्या इसमें तीन से पाँच गुना ज़्यादा होती है as compare to your normal blood, और उसके अंदर बहुत सारे ग्रोथ फैक्टर्स होते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
तो उसको हम एक फाइन, अगेन एक फाइन ट्यूब से आपकी यूट्राइन कैविटी में इंस्टॉल कर देते हैं। ये बिल्कुल पेनलेस प्रोसीजर होता है। तो जिनकी लाइनिंग ठीक से नहीं बन रही है ivf के दौरान, या जिसकी बार बार गर्भपात होते जा रहे हैं, प्रेगनेंसी होती है पर गर्भपात हो जाता है, तो वहाँ पर ये देखा गया है कि पीआरपी से बहुत अच्छे रिजल्ट्स आते हैं।
हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी। ओके।
दूसरा, यंग गर्ल्स इनको फेस पे इंस्टॉल कराती हैं तो उससे फेशियल रिजुविनेशन हो जाता है।
ओके।
उसको हम आम भाषा में लोग वेम्पायर फेशियल भी बोलते हैं, क्योंकि उसके अंदर ग्रोथ फैक्टर्स हैं, तो वो आपकी डेड स्किन को हटा देते हैं और न्यू स्किन को रीजनरेट कर देते हैं।
ओके। हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये रोल ऑफ पीआरपी होता है।
जी, जी, जी।
पीआरपी का रोल बहुत ज़्यादा जगहों पर होता है। तो इवन हम अपने आईयूआई साइकिल्स में पीआरपी को यूज़ करते हैं to achieve the success.
जी, जी, जी।
So दी ये सारी लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ हैं जो कहीं ना कहीं हमारी मदद करती हैं to increase the success rate in IVF and IUI pregnancies.
जी, जी, बिल्कुल। पहले भी हम कई videos के ज़रिए आपके द्वारा अहम जानकारियाँ, अवेयरनेस इन चीज़ों के, एडवांस टेक्निक्स को, एडवांस मेडिकल साइंस की जो जितनी भी अचीवमेंट्स हैं वो आप तक, सभी दर्शकों तक पहुंचा रहे हैं, जिसमें Dr. Preeti Jindal का अहम रोल है, जो हर बार हमें नई नई टेक्नोलॉजी के बारे में बताते हैं कि किस तरीके से मेडिकल साइंस कितनी तरक्की कर रहा है और किस तरह की नई नई टेक्निक्स आ चुकी हैं। आज भी हमने ढेर सारी इन्फॉर्मेशन इनसे ली। तो मैं ये भी जानना चाहूँगी, जहाँ पर हम देखते हैं कि नॉर्मली अवेयरनेस हालांकि पहले बहुत कम थी, अब तो फिर भी थोड़ी अवेयरनेस है लोगों में, लेकिन फिर भी इन इस तरह की एडवांस टेक्नोलॉजी को एक्सेप्ट करने में लोग कितना टाइम लेते हैं उस उस मेंटल स्टेटस तक पहुंचने में कि यस हमें ये करवाना चाहिए?
Harjot, actually लोग बहुत इंटेलिजेंट हैं, वो टाइम नहीं लेते हैं।
हम्म। जी।
अगर उन्हें ठीक से समझाया जाए, उन्हें पता हो कि वो क्या कर रहे हैं, अगर उन्हें ट्रीटमेंट में इन्वॉल्व किया जाए।
हम्म। हम्म।
अब जैसे हमारे सेंटर पे पूरा आधा घंटा कम से कम हर मरीज़ के साथ लगाया जाता है।
जी, जी।
एक सेपरेट काउंसलर है जो उनको सिर्फ ये सारी टेक्निक समझाता है और उनको हम पढ़ने के लिए लीफलेट्स देते हैं हिंदी, पंजाबी, इंग्लिश में।
जी, जी। जी।
फिर उन्हें हम फिर से बुलवाते हैं कि आप ये सब पढ़ कर आओ, अगर आपकी जो क्वेरीज हैं वो हमसे डिस्कस करो।
हम्म। जी।
तो लोग बहुत समझदार हैं, उन्हें पता है कि उनके लिए क्या अच्छा है और क्या नहीं है।
तो वो अपने आप हमें बताते हैं कि मैम हमें लग रहा है कि हमारे लिए ये चीज़ अच्छी रहेगी।
हम्म, हम्म, हम्म।
हमारा एम होता है कि उनको साथ में इन्वॉल्व करो, रादर देन उनको ये बोलो कि नहीं आप ये करो आप ये करो।
हम्म, हम्म, हम्म।
हम उस तरह से बिल्कुल नहीं काम करते, क्योंकि प्रेगनेंसी अचीव करने में सबसे इम्पॉर्टेंट होता है कि कपल को साथ लेके चलो, क्योंकि किसी को नहीं मालूम कि कौन सी टेक्निक उनके लिए बेस्ट है, क्योंकि हंड्रेड परसेंट सक्सेस तो किसी में भी नहीं है।
हम्म। जी। जी। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
So our aim is that couple should understand कि उनके लिए क्या अच्छा है, क्या बुरा है, क्या उनके लिए फ़ायदेमंद है, और बिना उनका टाइम वेस्ट किए हुए और बिना उनका हार्ड अर्न मनी वेस्ट किए हुए कम से कम इंटरवेंशन के साथ किस तरीके से हम उनकी हेल्प कर सकते हैं, ये हमारा एम होता है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। जी, जी, जी।
So people can people those who come to us, वो बहुत अच्छे से हमारे साथ सारा कुछ समझते हैं और ट्रीटमेंट uh, उनको देने में हमारी हेल्प करते हैं।
हम्म।
They are part of decision making.
जी, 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 जी। जी, जी, बिल्कुल। यहाँ पर ये भी ज़रूर जानना चाहूँगी कि the touch clinic में किस तरह की ख़ास मशीन्स अवेलेबल हैं, चाहे हम ivf की बात करें इसके साथ रिलेटेड या फिर और थेरेपीज़ के साथ रिलेटेड कौन-कौन सी एडवांस टेक्निक्स की मशीन्स अवेलेबल हैं। और जो नॉर्मली बोला जाता है कि ivf के टेस्ट करवाने हैं तो उनके जो टेस्ट होते हैं वो भी बिल्कुल अलग होते हैं, तो उनके लिए लेबोरेटरीज़ आपकी अपनी हैं, किस तरह की फैसिलिटीज़ वहाँ पर भी अवेलेबल हैं?
Touch clinic इस समय एक one of the most advanced gynae centre है नॉर्थ इंडिया का।
जी, जी।
यहाँ पर इस समय ivf के लिए हमारे पास one of the best incubators हैं, इक्सी मशीन है, एमसी मशीन है, पीजीएस की फैसिलिटीज़ है, एरा की फैसिलिटीज़ है, पीआरपी की फैसिलिटी है।
हम्म। हम्म। जी।
इसके भी अलावा हमारे यहाँ ऑल्टरनेटिव थेरेपीज़ भी बहुत की जाती हैं, जैसे कि एमसेला, ये इंडिया की अकेली चेयर हमारे पास है और इसके ऊपर बैठ के थर्टी थाउजेंड कीगल एक्सरसाइजेज जितनी वाइब्रेशंस पेल्विक एरिया में दी जाती हैं।
हम्म। जी। जी।
ये टोटली पेनलेस टेक्निक है और इसके दो जगह फ़ायदे होते हैं, जैसे कि जिन मेल्स को इरेक्टाइल डिसफंक्शन है, इरेक्शन की प्रॉब्लम होती है, उसमें भी ये हेल्पफुल है।
जी। जी। जी।
दूसरा, कई फीमेल्स का यूरिन लीक हो जाता है खांसी करने से, हंसने से, तो ये पेल्विक मसल्स को भी स्ट्रॉन्ग करती है।
जी, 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 जी। हम्म, हम्म, हम्म।
और हमारे यहाँ जो जैसे infertility के पेशेंट्स आते हैं तो उनको भी हम एमसेला की सिटिंग्स देते हैं, जिससे कि पेल्विक ब्लड सप्लाई इंप्रूव हो, मसल स्ट्रॉन्ग हो, सो दे ऑल्सो हेल्प.
हम्म। जी।
दूसरा, The Touch Clinic में लेज़र्स अवेलेबल है वेजाइनल रिजुविनेशन के लिए। हाइफू, हम लोग बहुत ज़्यादा विमेन की ब्यूटी पर भी ध्यान देते हैं।
जी, जी, जी।
अब जैसे इस सेंटर पे सारे हाई रिस्क ऑब्स्टेट्रिकल केसेस होते हैं, मतलब डिलीवरी केसेस, तो स्ट्रेच मार्क का ट्रीटमेंट हमारे पास अवेलेबल है।
हम्म। ओके।
एक ब्राज़ीलियन थेरेपी होती है, कार्बोक्सी थेरेपी, उसको हमने इंट्रोड्यूस किया है।
जी।
फिर highly focused ultrasound HIFU technique available है।
हम्म।
सो उस तरह से this is a very advanced gynae pregnancy and cosmetic centre.
तो Dr. Preeti Jindal जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इतनी अहम जानकारी हमारे दर्शकों के साथ शेयर की।
Thank you so much and all the best and uh, keep healthy, stay young, stay healthy. Thank you.
जी, और इसी के साथ मुझे यानी कि हरजोत कौर को भी दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।